सोलन में बेकरी बेवसाई से जुड़े बेवसाई सुरेंदरवर्मा ने पलम केक बनाने का फैसला लिया लेकिन क्योंकि इस केक में रम डल दी है इसके लिए इसका लाइसेंस लेना जरूरी होता है लेकिन आपको ही जानकर हैरानी होगी कि इसका लाइसेंस देने के लिए हिम बनाने के लिए बिशेश लाइसेंस चारी करने के आदेश दिये। जित पकड़ी थी कि इसके लिए उन्होंने एक वर्ष तक कानूनी लड़ाई लड़ी और सरकार ने बिधान सबा में बिल पास कर पलम केक बनाने के लिए बिशेश लाइसेंस जारी करने के आदेश दिये। अधिक जानकारी देते हुए बेकर स्टेट के मदूरकर बर्मा और सुरेंदर बर्मा ने बताया कि उन्होंने पलम केक बनाने के लिए एक वर्ष का कानूनी संगर्ष किया और इसे बनाने के लिए उत्री भारत का पहला लाइसेंस हासिल किया। उन्होंने बताया कि इस केक में क्योंकि ड्रम डलती है इसलिए इस केक को बनाने के लिए लाइसेंस की आवशक्ता होती है। उन्होंने बताया कि बड़ी शहरों और बीदर्शों में ये केक क्रिस्मिस में बीहत पसंद किया जाता है। लेकिन अभी तक इसको बनाने का लाइसेंस पूरे उत्र भारत में नहीं था। बे उत्री भारत में पहले बेवसाई होंगे जो बैत तरीके से ये केक बनाएंगे। उन्होंने बताया कि केक में डलने बाले सामगरी में सभी किस्मक्ष ड्रम को मिलाए गया जिसे सुखा कर केक बनाए जाएगा। नवाशकार आज होटल पेरागॉन सोलन ने पहली बार प्लम केक केक मिक्सिंग प्रोग्राम किया है। हमने और मुंक रम को यूज करके विदाद एक्साइस एंट एक्सेशन डिपार्टमेंट की फर्मेशन ले करके उनको हमने लाइसेंस के लिए लाशेर भी अप्लाई किया था बट उन्होंने हमें मना कर दिया था। केते कि ऐसा हमारे पास कोई पॉलिसी नहीं है और फिर हमने कैबिनेट के पर अप्रोच किया कैबिनेट पर अप्रोच होने के बाद हमें इस साल वो लाइसेंस करांट हुआ हमने आज एक प्लम मिक्सिंग के कब से प्रोग्राम किया है जो कि आपको दिसंबर पच्छिस के काने के लिए मिलेगा आज शेरमनी यह थी कि आज इसमें जो है सब डेलिकेट्स को बूला करके सब के सामने हमने अपने जो हमारे पास ड्राइफोर्ट थे जो इस प्रम मिक्स केक में डलते हैं उन सब में इंग्रीड में ओर्म को बीच में शेयर किया तो मुझे बहुत कु को officially पूरे legality procedures के साथ बेच पाएंगे इसका license और पहले market में कुछ में नहीं था तो exercise department ने हमें बिल्कुल strictly मना कर दिया कि आप यह alter नहीं कर सकते तो हम उस time बिल्कुल अपना event cancel किया फिर exercise department के head से बात करी फिर अपने advocate को advocate को approach किया वो भी retired है exercise department के officer है तो उन्होंने हमारा case आगे pursue किया फिर यह इस साल के exercise तो यह था आजिनबर का कारेकरम कल फिर रहाजर होंगे नेकर दियां के साथ आप ऐसे ही जुड़े रही है अच्छे के साथ नुश्कार